Hi everyone, welcome back to a new video. और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक यूरोपियन कंट्री जो कि Hungary है, Hungary के work permit visa के बारे में। ठीक है, एक साल का work permit है, तो इसके बारे में हम पूरी डिटेल में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें और जो लोग पहले से जुड़े हैं वो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ या जिसको भी इस तरह की जॉब के साथ जॉब की रिक्वायरमेंट है। ठीक है, तो यहाँ पर लगभग सभी के लिए ये पोस्ट हो सकती है क्योंकि जनरल वर्क है, तो वीडियो को देखते रहना। देखो यहाँ पर क्या-क्या है आप लोगों के लिए वो मैं आपको बता देता हूँ क्या यहाँ पर आपको मिलने वाला है। सबसे पहले जो जॉब है वो है वेयर हाउस एंड कंस्ट्रक्शन में। ठीक है, warehouse worker and construction worker की रिक्वायरमेंट है। Hungary का एक साल का ये work permit है। अपॉइंटमेंट की जैसे कि दिक्कत आती है, आप जिनको प्रोसेस के बारे में पता है, जिन्होंने पहली बार जो पहली बार करेंगे उनके लिए नहीं, पर जिन्हों जो गल्फ रिटर्न है या जिन्होंने पहले प्रोसेस कराया हुआ है उन्हें पता होगा कि अपॉइंटमेंट मिलना थोड़ा मुश्किल होता है। तो यहाँ पर इसकी दिक्कत नहीं है क्योंकि जो अपॉइंटमेंट है वो कंपनी की तरफ से मिल जाएगी आपको ऑल ओवर इंडिया। ठीक है, परमिट मिल जाएगा आपको, जो work permit रहेगा वो आपको डेढ़ महीने में आपको जो है आ, मिल जाएगा। ठीक है, और बाकी जो टाइम लगेगा वो लगेगा वीज़ा अपॉइंटमेंट वगैरह में। ठीक है, तो टोटल वही लगभग तीन से चार महीने आपके लग जाते हैं इसमें, वैसे जल्दी भी हो जाता है। ठीक है, जॉब होगी आपकी वेयर हाउस और कंस्ट्रक्शन में, ये मैं आपको बता चुका हूँ। सैलरी की बात कर लेते हैं तो जो सैलरी रहेगी वो 900 यूरो से आपकी स्टार्ट रहेगी यहाँ पर, यानी कि 900 यूरो आपकी सैलरी रहेगी। एकोमोडेशन आपको कंपनी की तरफ से प्रोवाइड रहेगा। फूड जो है वो आपका खुद का यहाँ पर रहने वाला है। अब यहाँ पर अगर बात करें तो आपको जो कॉस्ट या जो सर्विस चार्जेस हैं यहाँ पर, हाँ एक चीज़ बता देता हूँ, क्लियर कर देता हूँ, जिनमें देखो आफ्टर वीज़ा पेमेंट होती है, जैसे कि मैंने इससे पहले वीडियो बनाई है साउथ कोरिया की, उसमें आफ्टर रीच पेमेंट है, यानी कि जब आप वहाँ पर पहुँच जाओगे तब जाकर आपको पेमेंट देनी है। बस उसकी श्योरिटी आपको यहाँ पर जो काम कर रहे हैं उनके पास रखनी होगी कि हाँ भाई वहाँ से आपकी पेमेंट होगी, या उनके उनको बताना होगा आपको। ठीक है, जबकि इसमें क्या है, इसमें स्टेप बाय स्टेप आपकी जो पेमेंट है रहेगी। एक तो जो सबसे पहले तो जो एड, एडवोकेट फी होती है या टोकन अमाउंट आप कह सकते हो स्टार्टिंग में, वो पे करनी होगी। ठीक है, उसके बाद परमिट पे देनी होगी और उसके बाद जो बाकी बचेगा वो आफ्टर वीज़ा। ठीक है, अब इसमें जो आपको क्या-क्या पे करना है आपको खुद से, ठीक है, वो रहेगा आपका।
जो इंश्योरेंस की है, इंश्योरेंस फ़ी आपको देनी होगी, वीज़ा फ़ी, फ़्लाइट टिकट, ठीक है। और जो आपको अकाउंट में अपने बैलेंस शो करना है वो है कम से कम 2500 यूरो आपको अपने अकाउंट में बैलेंस इसमें शो करना रहेगा, ठीक है। अब इसमें आपके पास दो ऑप्शन हो सकते हैं, एक आप पूरे मतलब वीज़ा तक की अमाउंट जो है वो पे करो और काम करवाओ, या फिर आप अगर चाहते हो कि केवल आपको work permit मिले तो वो भी हो सकता है, ठीक है। तो इस तरह से ये रहेगा। और इसमें जो इसकी चेकलिस्ट है, एम्प्लॉयमेंट चेकलिस्ट Hungary की, वो मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या है इसमें लगभग, ठीक है। ड्यूली फील्ड साइंड एप्लीकेशन जो कि डॉक्यूमेंट्स वगैरह होते हैं ये आपको जो है लेने होते हैं इसमें, और वैलिड पासपोर्ट, ठीक है, और जो प्रीवियस पासपोर्ट है उसका at least two blank pages, ठीक है, ये आपको देना होता है। Two passport size photo not older than three months, यानी कि तीन महीने से ऊपर की नहीं होनी चाहिए। फ्लाइट बुकिंग, ठीक है, accommodation proof for whole period of stay, ये दे, देना होगा आपको। वैलिड इंश्योरेंस, ठीक है, ये आपको देना है। Bank statement of the last six month, बाकी अमाउंट मैं आपको बता चुका हूँ कि कितना आपको यहाँ पर देना है। Proof of income if it's applicable, ठीक है, अगर इसकी ज़रूरत हुई तो। साइंड प्रिलिमिनरी एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट जो कि आपको एम्प्लॉयर से मिलता है वो आपको कॉन्ट्रैक्ट को साइन करके जो है वो पेश करना होता है। Valid preliminary workforce need registration form, ये तो खैर भरा ही जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें रहेंगी। CV in English, clear character certificate, यानी कि ये भी आपको देना होता है। Birth certificate in English with apostille attestation, ये देना है। पुलिस रिपोर्ट, यानी कि जो मैं पीसीसी बोलता हूँ वो भी देनी है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, बाकी जो ये चेकलिस्ट है ये भी आपको मिल जाएगी, अगर मुझे याद रहा तो ये भी मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे या फिर अगर आप चाहते हो व्हाट्सएप चैनल पे मैं शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो वहाँ पर आप देख लेना इस वीडियो के लिंक के साथ, ठीक है। बाकी जो आपको मेरा व्हाट्सएप नंबर है वो मिल जाएगा। व्हाट्सएप नंबर मेरा वैसे है seven five double zero five zero six seven one two, ठीक है। उसके अलावा आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा आपको, और व्हाट्सएप चैनल का लिंक मिल जाएगा और व्हाट्सएप नंबर भी मिल जाएगा, तो आप वहां पर जाकर भी देख सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care.